नमस्कार दोस्तों, वेदांता की डिटेल न्यूज के साथ एक और कंपनी का डिटेल न्यूज लगा रहा हूँ। उसके साथ साथ पंद्रह कंपनियों का डिविडेंड न्यूज लगा रहा हूँ। पूरी जानकारी आपको दी जाएगी दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। वेदांता ने सऊदी अरब में बनाई नई कंपनी, क्या होगा कारोबार, जाने डिटेल। हाल में ही वेदांता ने एल्यूमीनियम, तेल और गैस, स्टील सहित अपने पाँच प्रमुख व्यवसायों में डीमर्जर का ऐलान किया है। अब कंपनी ने कॉपर के कारोबार के लिए सऊदी अरब में एक नई फर्म बनाई है। अरबपति अनिल अग्रवाल ने वेदांता समूह की इकाई माल्को एनर्जी लिमिटेड ने एक लाख सऊदी रियाल मतलब बाईस दशमलव एक नौ लाख रुपए के निवेश से कॉपर के व्यापार के लिए सऊदी अरब में एक नई कंपनी बनाई है। वेदांता ने बीएसई को दी जानकारी में कहा, कंपनी के पूर्ण स्वामित्व वाली सब्सिडरी माल्को एनर्जी लिमिटेड ने Vedanta copper international VCI company limited के नाम से एक नई पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी बनाई है। Vedanta copper international VCI company limited नए भौगोलिक क्षेत्र में ग्रोथ के अवसर तलाशने के लिए स्थापित किया गया है। डीमर्जर का ऐलान कर चुकी है कंपनी। बता दें, वेदांता ने एल्युमिनियम, तेल और गैस, स्टील सहित अपने पाँच प्रमुख व्यवसायों के डीमर्जर का ऐलान किया है। कंपनी ने स्टॉक एक्सचेंजिंग फाइलिंग में कहा था, डीमर्जर योजना के तहत वेदांता लिमिटेड के प्रत्येक एक शेयर के लिए शेयरधारकों को पाँच नई लिस्टेड कंपनी के हर एक का एक अतिरिक्त शेयर के रूप रूप में मिलेगा। वेदांता लिमिटेड के बोर्ड ने इसे मंजूरी दे दी है। यह डीमर्जर अगले एक साल में पूरा होने की उम्मीद है। इसके बाद वेदांता के एल्युमिनियम, गैस और तेल और गैस, बिजली, स्टील और लौह सामग्री अलावा बेस मेटल कारोबार अलग हो जाएँगे। वेदांता के शेयर का क्या है हाल? गुरुवार को वेदांता लिमिटेड के शेयर लाल निशान में बंद हुए। इस शेयर की कीमत दो सौ चालीस रुपये से नीचे रही। बीते 28 सितंबर को शेयर ने दो सौ सात दशमलव आठ पाँच रुपये के बावन वीक लो को टच किया था। अब अगली खबर, बयालीस प्रतिशत और तेजी दिखाएगा यह multibagger NBFC share, brokerage super bullish, portfolio में शामिल करने का मौका। NBFC stock to buy. देश की दिग्गज non banking financial company NBFC बजाज फाइनेंस पर रिजर्व बैंक के एक्शन के बाद गुरुवार 16 नवंबर को शेयर में कमज़ोर शुरुआत हुई। हालांकि बाद में गिरावट से उबरते हुए स्टॉक एक फीसदी से ज़्यादा बढ़त बनाने में कामयाब रहा। ब्रोकरेज हाउसेस को यह मल्टी बैगर एनबीएफसी स्टॉक मौजूदा लेवल पर आकर्षक नजर आ रहे हैं। ज़्यादातर ब्रोकरेज ने बजाज फाइनेंस में निवेश करने की सलाह दी है। दरअसल आरबीआई ने बजाज फाइनेंस को ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड के जरिए लोन बांटने पर तुरंत रोक लगाने का आदेश दिया है। बजाज फाइनेंस दस हज़ार तीन सौ तक जा सकता है शेयर। मॉर्गन स्टैनली ने बजाज फाइनेंस के ओवर रेट ओवरवेट की रेटिंग बनाई रखी है। साथ ही प्रति शेयर टारगेट प्राइस दस हज़ार तीन सौ रुपये दिया है। पंद्रह नवंबर 2023 को शेयर का भाव सात हज़ार दो सौ चौबीस पर बंद हुआ। इस तरह मौजूदा भाव के स्टॉक करीब बयालीस फीसदी और और उछल सकता है। बीते पाँच साल में यह शेयर 200 फीसदी से ज़्यादा उछल चुका है। जेफरीज ने बजाज फाइनेंस पर खरीदारी की सलाह दी है। टारगेट नौ हज़ार सत्तर रुपया रखा है। सिटी ने शेयर पर न्यूट्रल की सलाह दी है। टारगेट आठ हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये का दिया है। सीएलएसए ने बजाज फाइनेंस पर खरीदारी की सलाह दी है। टारगेट नौ हज़ार पाँच सौ रुपया रखा है। इस स्टॉक के लिए बावन वीक हाई आठ हज़ार एक सौ बिरानवे रुपये और लो पाँच हज़ार चार सौ पचासी रुपये है। एक महीने में इस स्टॉक में नौ फीसदी से ज़्यादा गिरावट। क्वार्टर टू में कंपनी का एयूएम तैंतीस प्रतिशत के सालाना ग्रोथ के साथ दो लाख नब्बे हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए रहा। प्रॉफिट अट्ठाईस प्रतिशत ग्रोथ के साथ तीन हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए रहा। आर ओ ई चौबीस दशमलव एक फीसदी रहा। नेट एन पी ए जीरो दशमलव तीन एक फीसदी रहा। बजाज फाइनेंस को आरबीआई का बड़ा झटका। आरबीआई ने बजाज फाइनेंस को ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड के जरिए लोन बांटने पर तुरंत रोक लगा लगाने की आदेश दिया है। सेंट्रल बैंक की तरफ से जारी जारी बयान के मुताबिक यह एक्शन डिजिटल लॉन्डिंग गाइडलाइंस के प्रावधानों को पालन नहीं करने के कारण लिया गया है। आरबीआई के तरफ से जारी नोट में कहा गया, बजाज फाइनेंस ने दोनों फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स ने ग्राहकों को उचित फैक्ट स्टेटमेंट जारी नहीं किया है। कंपनी के अन्य डिजिटल लेंडिंग प्रोडक्ट्स के फैक्ट स्टेटमेंट के मुकाबले इन दो प्रोडक्ट्स के फैक्ट स्टेटमेंट कमज़ोर रहे कमज़ोर हैं। यही वजह है कि आरबीआई ने तत्काल इसे प्रभाव से बंद करने का फैसला किया है। आरबीआई ने 10 अगस्त 2022 को इस संबंध में एक गाइडलाइन जारी किया है। यह डिजिटल लेंडिंग के से संबंधित था। इसका मकसद कारोबार को किसी तरह से फ्रॉड या स्कैम से बचाना था। अब डिविडेंड न्यूज। अब टीसीएस की न्यूज़। टीसीएस का एक्स डेट आ चुका है। इसका एक्स डेट 25 नवंबर है।
मैंने कल ही सूचित कर दिया था आज एक्स डेट आया है और यह कल और यह 100 से 110 पॉइंट का रैली दे सकता है। और आज देखिए कंपनी ने पैंतीस सौ छब्बीस रुपया का हाई बनाया और यह लगभग 126 पॉइंट का रैली दिया। अभी तीन हज़ार चार सौ संतानवे पर बंद हुआ है। अभी भी कल के मुकाबले तिरानवे पॉइंट हाई है। इसी तरह के स्टॉक मार्केट का न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि स्टॉक मार्केट की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगली कंपनी का नाम ई सैब इंडिया है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपया प्रति शेयर है। इसने बत्तीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देने की घोषणा की है और इसकी एक्स डेट पच्चीस नवंबर है। अगली कंपनी का नाम सन टीवी है। इसकी करंट मार्केट प्राइस छः सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह पाँच रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट इक्कीस नवंबर है। अगली कंपनी का नाम ऑल कार्गो लॉजिस्टिक्स है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दो सौ बहत्तर रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस तीन अनुपात एक की रेशियो में देगी और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी का नाम त्रिशक्ति इलेक्ट्रिक है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ नौ रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात पाँच की रेशियो में, मतलब आपका एक शेयर पाँच शेयरों में बट जाएगा। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी शैली इंजीनियरिंग है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार सात सौ छियासठ रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात पाँच की रेशियो में, मतलब एक शेयर पाँच शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसकी एक्स डेट तेईस नवंबर है। अगली कंपनी यूनिपार्ट इंडिया है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पाँच सौ बहत्तर रुपया प्रति शेयर है। इसने चार रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देने की घोषणा की है और इसकी एक्स डेट सत्रह नवंबर है। अगली कंपनी का नाम गोल्डियन इंटरनेशनल है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ सैंतीस रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया बीस पैसा प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट चौबीस नवंबर है। अगली कंपनी का नाम अमृतांजन हेल्थ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस छः सौ रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी।